Hello my dear brother and sisters, myself Ravishankar Mishra. मैं अपने इस वीडियो में आप सभी को SPOM self paced online module जो CA Final में एग्जाम देने से पहले आपको क्लियर करना पड़ता है, उसका जो SET-B है उसमें आपको क्या करके जाना चाहिए आपके एग्जाम के लिए, आपके आ, मतलब जिस attempt में, मतलब जब भी आप उसका एनरोलमेंट किए रहोगे उससे जस्ट पहले आपको ICAI के Study material से कितना क्वेश्चन करके जाना चाहिए वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। हम आपको जो भी मार्क कराएंगे उसको आप इंस्टीट्यूट के Study material से बहुत अच्छे से करके जाना। एटलीस्ट मान के चलो कि कम से कम सात आठ दिन आपको पूरे डेडिकेशन के साथ इसको कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी जाकर के आप एग्जाम का फॉर्म भरना, अदरवाइज मत भरना। ऐसे बहुत लोग कह रहे हैं कि उनका जो है वो इधर उधर करके उनका पचास से ज्यादा आ गया, तो ऐसे नहीं आ रहा है, क्योंकि मेरे जान पहचान में जितने लोग हैं वो लोग आ, मतलब उन लोगों का ऐसा कहना है कि अगर कोई एक बार अच्छे से करके नहीं गया है तो उनका फिफ्टी नहीं आ रहा है। तो प्लीज आप सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कर लेना, उसके बाद आप आराम से फिफ्टी प्लस क्या आप सेवेंटी प्लस ला सकते हो, क्योंकि जो सेट ए का जो मैंने इंपॉर्टेंट निकाला था लॉ का इंपॉर्टेंट, उसमें लोगों का सेवेंटी प्लस एटी प्लस आ रहा है। तो सेम वैसा ही एफर्ट के साथ मैंने ये वाला वीडियो बनाया है, जिसमें भी मेरा उम्मीद जो है वो सेवेंटी प्लस का आने का है मिनिमम। ओके, और आप सारे इंपॉर्टेंट को कर लेना। आपको इसमें बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन नहीं करना है, एग्जाम में आपको केस सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन आएगा मैक्सिमम, इसके लिए आपको छोटा छोटा टाइप का क्वेश्चन करना है, बहुत बड़ा सॉल्यूशन टाइप वाला क्वेश्चन नहीं करना है, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। प्लस आपको एग्जाम में पचास एमसीक्यू दिया जाएगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, सारा टू टू मार्क्स का रहेगा, वन एटी मिनट यानी थ्री आवर दिया जाएगा। आपको सभी को पढ़ के समझ के रफ करके कैलकुलेट करके मार्क करना है और पचास से ज्यादा लाना है। आपको उसी टाइम रिजल्ट पता चल जाएगा। और वेबसाइट पर एक घंटे से एक घंटा पच्चीस मिनट के बाद वेबसाइट पर भी जहां से आपने फॉर्म भरा था एग्जाम फॉर्म, वहीं पर आपको दिखेगा कि आप सक्सेसफुल या अनसक्सेसफुल, जो भी रिजल्ट है वो वहीं पर दिखेगा। रिजल्ट को आप डाउनलोड भी कर सकते हो। ये प्रोसेस है। फाइव हंड्रेड पर एग्जाम देने का है हर बार। अगर आप किसी टाइम नहीं निकाल पाते तो फिर से पांच सौ रुपया देना पड़ेगा। तो इट्स बेटर कि सात आठ दिन अच्छे से कर लो, उसके बाद आप अपना आराम से एग्जाम दो और फिर आपको कोई भी पास होने से रोक नहीं सकता है। ओके, तो इस वीडियो में हम आपको वो सब सारा बताएंगे। आपको क्या करना है कि जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे उसको करने के अलावा उसको करने के अलावा आपको ICAI BOS का एक ऐप है, आपको आपके फोन के प्ले स्टोर में मिल जाएगा, या तो आप लैपटॉप में करोगे तो डायरेक्ट क्रोम से भी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के लॉगिन कर सकते हो। आप लॉगिन कर लेना और वहां पर आपको Self-Paced Online Module का जो सेट ए है और SET-B है दोनों का एमसीक्यू आपको वहां दिखेगा। उसमें आपको SET-B अभी हम करवा रहे हैं तो हम आपको SET-B का एमसीक्यू वहां से करके जाने के लिए बोलेंगे, वो भी कर लेना। प्लस मेरे सारे इंपॉर्टेंट को कर लेना और एकदम बिंदास चले जाना, आराम से ठंडे दिमाग से सभी सोच सोच करके जो चारों ऑप्शन में जो सबसे ज्यादा रीजनेबल रहेगा, क्योंकि चार ऑप्शन में से दो ऑप्शन तो कम से कम ऐसे ही साइड हो जाएगा, आप पढ़ोगे आप बोलोगे हट ये तो हो ही नहीं सकता, तो बाकी का जो दो बचेगा उसमें कौन सा मोस्ट रीजनेबल है वो सोच के टिक करना, क्योंकि आपका जो कॉस्ट का एग्जाम होगा उसमें सौ मार्क्स में से पचास मार्क्स तक का यानी फिफ्टी फिफ्टी फाइव परसेंट आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बाकी आपको प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा। मान के चलो ना सिक्सटी परसेंट के आसपास 55 टू 60% के आसपास आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन दिखेगा, बाकी आपको प्रैक्टिकल दिखेगा। और कहीं कहीं पे जो है ना, एक्चुअली में सीए इंस्टीट्यूट का बहुत सारा क्वेश्चन है। मान लो सीए इंस्टीट्यूट ने पांच तीन चार सौ क्वेश्चन बना लिया, तो आपके डेस्क पे उस तीन चार सौ क्वेश्चन में से पिक होकर के कोई भी पचास सौ करेगा। अगर कोई नहीं निकाल पा रहा और वो अगले दिन जाएगा एग्जाम देने के लिए, तो पिछला ही क्वेश्चन सेम नहीं रहेगा, उसको अगले दिन उस तीन सौ तीन चार सौ क्वेश्चन में से कोई और पचास पिक होके आएगा, जिसमें पिछले दिन का हो सकता है कि थर्टी फोर्टी परसेंट सेम ही क्वेश्चन हो, मगर उसी क्वेश्चन में से पिक होकर के आएगा। तो उसमें से किसी को 50% तक थ्योरी का, का क्वेश्चन मिल जाता है, तो किसी को 60% तक, मगर थ्योरेटिकल क्वेश्चन आधा रहेगा। तो आधा तक थ्योरेटिकल क्वेश्चन के लिए आपको मोस्ट रीजनेबल ऑप्शन कौन सा है वो सोच करके फिर टिक करना है, और जो प्रैक्टिकल है वो तो सॉल्व करके आप जो आंसर निकाले रहोगे उसमें टिक करोगे। तो ये है सिंपल सा बात। आपको इस वीडियो में जो टोटल चौदह चैप्टर है सीए इंस्टीट्यूट के Study material में SPOM SET-B में, जो चौदह चैप्टर है सभी का हम इंपॉर्टेंट मार्क कराएंगे, आपको बहुत ही अच्छे से उसको कंप्लीट करना है। ओके, और चलिए हम आपको बताना शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम आपका नहीं लेते हैं। कुछ और डाउट हो तो आप डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट कर देना, मतलब वीडियो के जो यूट्यूब वीडियो का जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट कर देना, या डिस्क्रिप्शन में गिवन Whatsapp नंबर पे आप मेरे से पर्सनली Whatsapp पे बात या कॉल पे भी बात कर सकते हो। कोई भी क्लैरिटी चाहिए होगा आपके CA Final के एग्जाम से रिलेटेड या सीए इंटर किसी से भी रिलेटेड क्लैरिटी चाहिए होगा, सीए इंटर में तो डेफिनेटली आप नहीं हो तभी तो आप SPOM का एग्जाम दे रहे हो, तो कोई भी क्लैरिटी चाहिए होगा तो आप मेरे से पर्सनली बात कर सकते हो, कॉल पे भी या Whatsapp पे भी। चलो हम आपको बताना शुरू करते हैं। ये है हमारा चैप्टर नंबर वन, और इस चैप्टर नंबर वन में आपको क्या करना है सीधा हम आपको बताते हैं। एक बार हम आपको ये दिख, दिखाना पसंद करेंगे, रुको एक सेकंड रुको, मैं आपको एक बार जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट चीज दिखा रहा हूँ, रुको। देखो जो बुक के स्टार्टिंग में कंटेंट होता है उससे हम आपको बता देते हैं कि कौन सा chapter very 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 important है, यानी ज्यादा वेटेज का रहने वाला है, कौन सा चैप्टर प्रैक्टिकल है, कौन सा चैप्टर थ्योरी है, किस चैप्टर में प्रैक्टिकल थ्योरी दोनों रहेगा। तो पहले राइट साइड जो मैंने लिख रखा है ये थ्योरी है, इसमें थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों है, चैप्टर थ्री में थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों है, चैप्टर फोर से प्रैक्टिकल है, चैप्टर फाइव थ्योरी है, chapter six practical, chapter seven practical, chapter eight practical, फिर chapter nine practical, chapter ten both यानी दोनों है, चैप्टर इलेवन जो है वो थ्योरेटिकल चैप्टर है, chapter twelve practical, chapter thirteen practical और चैप्टर फोर्टीन दोनों। मगर मजे का बात यह है कि जो प्रैक्टिकल चैप्टर है उसमें से किसी थ्योरेटिकल पोर्शन पर भी एमसीक्यू पूछा जा रहा है, तो हम आपको वो भी मार्क कराएंगे, आपको वो करना पड़ेगा। अब आपको जो very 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 important chapter है उसका नाम बता देते हैं। चैप्टर टू से चैप्टर फोर तक जो है वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, फिर चैप्टर एट नाइन है और फिर चैप्टर ट्वेल्व है। ओके, आपको इतना बहुत ही अच्छे से करना पड़ेगा। ओके, चलो एक और बात आपको बता देते हैं कि हम लोग CA inter, CA final, CA foundation सभी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं, जो कि गारंटीड रहता है कि उसी में से एग्जाम में आएगा मिनिमम सिक्सटी परसेंट का, मगर एक्चुअली में eighty percent, ninety percent, hundred percent ये तक मैच करता है, यानी एटी परसेंट तो ऑन एन एवरेज आराम से करता है मैच, सेम या सिमिलर क्वेश्चन। तो अगर आपको उसके लिए कांटेक्ट करना हो और आपको एक ही attempt में एग्जाम निकालना हो तो आप डिस्क्रिप्शन में गिवन Whatsapp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। एकदम बिंदास जो है वो आप उस क्वेश्चन को करने के बाद आपको पास होने से कोई नहीं रोक पाएगा CA Final के एग्जाम में। और फैमिली में आपके छोटे भाई बहन कोई सीए इंटर में होंगे तो डेफिनेटली उनको रिकमेंड करना। फ्री में भी हम लोग एक दो सब्जेक्ट देते हैं, सीए इंटर का दो सब्जेक्ट फ्री में, सीए फाउंडेशन का एक सब्जेक्ट फ्री में, तो एटलीस्ट वो फ्री वाला सब्जेक्ट कर लेंगे जिससे उनका नैया पार हो जाएगा। ओके, और CA Final में एफआर फ्री में देते हैं, तो आप फ्री वाले सब्जेक्ट करने के बाद आपको खुद ही पता चल जाएगा कि जो सब्जेक्ट थोड़ा बहुत चार्जेबल है, ज्यादा नहीं है। सी इंटर में पाँच सौ छह सौ करके एक सब्जेक्ट का हम लोग इंपॉर्टेंट देते हैं। तो, अ, फ्री वाला सब्जेक्ट करने के बाद उनको खुद ही पता चल जाएगा कि जो चार्जेबल सब्जेक्ट है उसका, अ, उनको जरूरत है कि नहीं, क्योंकि एक लेवल उनको पता चल जाएगा फ्री सब्जेक्ट करने के बाद। जैसे, अ, सी इंटर में अकाउंट्स, एडवांस अकाउंट और एफएम ये फ्री में है, दो सब्जेक्ट, और सीए फाउंडेशन में अकाउंट फ्री में है और CA Final में एफआर फ्री में है। वो करोगे आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको कितना हम बचा सकते हैं अगर आप सिर्फ इंपॉर्टेंट ही करके जाओगे तो। ओके, तो चलिए हम आपको बताना शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपको पेज नंबर फोर में जो है, पेज नंबर फोर में आना है और हम पहले से आईएमपी लिख के रखे हुए हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ वही करना है। रुको, हम आपको एक बार जो है वो बोलते हैं आपको कहाँ पे आना है। रुको एक सेकंड रुक जाओ। सबसे पहले आपको पेज नंबर फोर में जो इंपॉर्टेंट दिख रहा है, ये आपको करना है, जहां पे इंपॉर्टेंट मैंने लिख के रखा है, यानी ये आपको करना है major limitations of traditional cost management and listed below. इसके सभी हाईलाइटेड पॉइंट को आपको पढ़ लेना है, क्योंकि इसी में से एमसीक्यू बनेगा और वो बोलेगा कि वो इसका जो लिमिटेशन है, major limited, limitation traditional cost management का, वो कौन सा नहीं है। तो चार ऑप्शन में तीन ठो रहेगा, तो एक नहीं रहेगा जो रिलेटेड रहेगा, आपको लगेगा कि ये भी है ही, मगर वही ऑप्शन यहाँ नहीं दिया हुआ, बुक में नहीं दिया हुआ, इसलिए वो पॉइंट करेक्ट आंसर होगा। तो आप ये हाईलाइटेड वाला पॉइंट पढ़ लेना। जहां भी हम आईएमपी लेफ्ट में लिख के रखे रहेंगे, आईएमपी जहां पे लेफ्ट में लिख के रखे हैं उसका राइट वाला आपको करना है, आप ध्यान में रखना। तो पेज नंबर फोर, उसके बाद आप पेज नंबर सेवन में आ जाओ। पेज नंबर सेवन आपको स्क्रीन पे दिखेगा लेफ्ट साइड में, जो ये आपको दिख रहा है ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Okay, page number seven, okay, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप पेज नंबर फिफ्टीन में आ जाओ। पेज नंबर फिफ्टीन में आप आ जाओ, जहां पे आपको लेफ्ट में दिखेगा strategic capability in term of resources, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपको पेज नंबर एटीन में आना है। पेज नंबर एटीन, रुको, पेज नंबर फिफ्टीन एक बार पहले फिर से खत्म कर लेते हैं, कुछ छूटा तो नहीं। पेज नंबर फिफ्टीन मैंने आपको बता दिया। फिर पेज नंबर एटीन आपको आना है, पेज एटीन आपको आना है। पेज एटीन में आप आ गए, आपको ऊपर से दिख रहा है, ये आपको करना है। उसके बाद आप आ जाइए page number twenty five, page number twenty five, page number twenty five, okay, page number twenty five. तो ये देखो थोड़ा सा नीचे चलना, आपको दिख जाएगा जहां पे मैंने आईएमपी लिख रखा होगा, वो आपको करना है। थ्योरेटिकल चैप्टर है ये, पूरा थ्योरी है। अच्छा, फिर आप ट्वेंटी सेवन नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको दिखेगा, जहां पर आपको दिखेगा आ, ये जो आपको दिख रहा है ये आपको करना है, ट्वेंटी सेवन नंबर पेज। उसके बाद आप ट्वेंटी एट नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको दिखेगा इंडस्ट्री इनसाइट वाला, ये भी आपको करना है। फिर आप ट्वेंटी एट के बाद थर्टी वन नंबर पेज में चले जाइए, थर्टी वन नंबर पेज में आपको दिख रहा है ये, ये जो मैंने इंपॉर्टेंट लिख रखा है ये आपको करना है। ओके, थर्टी वन तो हो गया। फिर आप आ जाइए फोर्टी, फोर्टी नंबर पेज में चले जाइए, फोर्टी, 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 थर्टी वन के बाद सीधा फोर्टी। चलो ये फोर्टी नंबर पेज में जो आपको ये दिख रहा है ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपको फोर्टी थ्री नंबर पेज में जाना है, forty three number page, okay, forty three number page. उसके बाद करेंगे फोर्टी थ्री नंबर पेज में ये वाला इंपॉर्टेंट है, ओके। और, और, और उसके बाद फोर्टी एट नंबर पेज में आपको जाना है।
48 नंबर पेज, 48 नंबर पेज, ये आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है ये आपको करना है। 48 नंबर पेज के बाद आपको करना है 60 नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर आपको एमसीक्यू दिखेगा, एमसीक्यू 1 टू एमसीक्यू 10, एमसीक्यू 1 से लेकर के यहाँ पर आपको एमसीक्यू 1 दिख रहा है, एमसीक्यू 1 दिख रहा है, ये चलते जाएगा और एमसीक्यू 10 तक आपको करना है। उसके बाद आपको 41 नंबर पेज, अ, एमसीक्यू 10 तक आप कर लिए, फिर आपको 66 नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर आपको ये केस लेट बेस्ड एमसीक्यू दिख रहा है, ये आपको केस स्टडी करना है। बस 66 नंबर पेज में आपको यही करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। ओके ओके, तो आप आ जाइए, ये वाला चैप्टर आपका हो चुका है खत्म, ये वाला चैप्टर आपका हो गया खत्म और इसको कर देते हैं क्लोज। और उसके बाद आप चलिए, आप चलिए चैप्टर नंबर 2 में। चैप्टर नंबर 2 में क्या इंपॉर्टेंट है वो आपको बताते हैं। जस्ट अ सेकंड, थोड़ा सा स्क्रीन जो है वो, अ, ब्लैंक हो गया। वैसे आप चैप्टर नंबर 2 ओपन करोगे तो चैप्टर नंबर 2, अ, में आपको पेज नंबर 4 में जाना है। पेज नंबर 4 में जाने के बाद एक बार हम आपको लेके चलते हैं, पेज नंबर 4 में चलो। पेज नंबर 4 में लेके जाने के बाद थोड़ा सा नीचे चलो, थोड़ा सा नीचे जाने के बाद आपको प्रिवेंशन कॉस्ट दिखेगा, ये इंपॉर्टेंट है, आपको करना है। ओके, और उसके बाद आप पेज नंबर 4 के बाद आप चलो पेज नंबर 5 में चलो, ये अप्रेजल कॉस्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आपको करना है। और इंटरनल फेलियर कॉस्ट, ये भी आपको करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर आप 6 नंबर पेज में चलो, जहां पर आपको एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट है, ये भी आपको करना है, 6 नंबर पेज। उसके बाद आप आ जाओ 6 नंबर पेज के बाद आप 7 नंबर पेज में आ जाओ, आपको इलस्ट्रेशन नंबर 1 करना है। फिर आपको 9 नंबर पेज में जाना पड़ेगा दोस्त, 9 नंबर पेज में चले जाओ, 9 नंबर पेज जहां पर आपको केस स्टडी करना है, केस सिनेरियो करना है। 9 नंबर पेज के बाद आप चले जाओ 11 नंबर पेज में। 11 नंबर पेज में आप थोड़ा सा नीचे जाओ, जहां पर आपको दिखेगा ये जो दिख रहा है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ये आपको करना है। फिर आप 12 नंबर पेज में जाओ, अ, न, ये आपका 11 नंबर पेज के बाद आपको जाना है 12 नंबर पेज में, जहां पर आपको ऊपर से ही दिख रहा है ये वाला, ये आपको करना है 12 नंबर पेज। ओके, 12 नंबर पेज। तो चलो अब आ, नेक्स्ट आ जाओ, आपको 12 नंबर पेज के बाद 13 नंबर पेज में आना है। 13 नंबर पेज यानी नेक्स्ट पेज, उसमें आपको, अ, स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये आपको करना है। फिर उसके बाद 17 नंबर पेज में आप आ जाइए, 17 नंबर पेज में, अ, 17 नंबर पेज में, इसमें हम आपको जितना मार्क कराएं, अगर आप कर लोगे तो करीबन आपका मान के चलो ना 80% से भी ज्यादा मार्क्स आएगा, बस आपको सारा करके जाना है। 17 नंबर पेज में जब आप आओगे तो आपको ये करना है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ओके, उसके बाद आपको 22 नंबर पेज में चले जाना है, 22 नंबर पेज, 22 नंबर पेज जिसमें आपको ये करना है। ओके, और 22 नंबर पेज है, 22 नंबर पेज, उसके बाद 31 नंबर पेज में चले जाओ सीधा, 31 नंबर पेज, 31 नंबर पेज, Thirty one number page, thirty one number page तो मैंने आपको बता दिया। थर्टी वन नंबर पेज एक बार हम आपको दिखा देते हैं कि आपको क्या करना है। रुको, ट्वेंटी टू के बाद आपको ये करना है थर्टी वन नंबर में। ओके, तो चलो ये मैंने आपको बता दिया। <clears throat> इसके अलावा आपको चले जाना है थर्टी एट नंबर पेज में, थर्टी एट नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर आपको दिखेगा ये केस लेट बेस्ड एमसीक्यू, ये आपको करना है। उसके बाद आपको फोर्टी वन नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर आपको दिखेगा क्वेश्चन नंबर वन, ये आपको करना है। ओके, इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर है वो होता है खत्म। अब आपको लेकर चलते हैं अगला चैप्टर जो है उसमें लेकर चलते हैं। तो जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री है उसमें आपको सीधा पेज नंबर फोर में जाना है। आपको पेज नंबर फोर में जो ये दिख रहा है ये आपको करना है। उसके बाद आप आ जाइए चैप्टर जो नंबर आपका सेवन है, मतलब पेज नंबर फोर में ही जो नीचे है ये वाला भी आपको करना है। फिर आप पेज नंबर सेवन में आ जाइए, पेज नंबर सेवन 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 में आप थोड़ा नीचे आइए, आपको जो ये दिख रहा है एक्शन प्लान, ये आपको करना है। इसके कीवर्ड के ऊपर बेस्ड करके एमसीक्यू बनाया जाएगा, ऐसे नहीं है कि डायरेक्ट आएगा, पूरा कॉपी पेस्ट नहीं होगा। सेवन नंबर पेज तो हो गया। फिर आपको टेन नंबर पेज में चले जाना है। टेन नंबर पेज में आपको दिख रहा है ये features of the J I T system, ये आपको करना है। सेवन नंबर पेज <clears throat> मतलब टेन, टेन नंबर पेज में। फिर आप ट्वेंटी थ्री नंबर पेज में चले जाइए, ट्वेंटी थ्री नंबर पेज, जहां पर आपको ट्वेंटी थ्री नंबर पेज में एक बार थोड़ा नीचे आइए, ट्वेंटी थ्री नंबर पेज में थोड़ा नीचे आइए, ये जो आपको दिख रहा है डू you know, ये आपको करना है। और डू you know के बाद आपको अगले पेज में जो है वो सेट इन ऑर्डर जो है ट्वेंटी फोर नंबर पेज में ये करना है, सस्टेन भी करना है। फिर आपको सीधा चले जाना है ट्वेंटी एट नंबर पेज में, ट्वेंटी एट नंबर पेज, ओके। उसके बाद आपको ट्वेंटी एट नंबर पेज में आपको जो स्क्रीन पर ये दिख रहा है ये करना है ट्वेंटी एट नंबर पेज में। फिर आपको थर्टी नंबर पेज में सीधा जाना है, जो स्क्रीन पर दिख रहा है इंपॉर्टेंट मार्क किया हुआ है, ये आपको करना है थर्टी नंबर पेज में। और उसके बाद आपको थर्टी सिक्स नंबर, मतलब थर्टी नंबर पेज में दो चीज करना है, एक नीचे से भी मार्क कर किए हैं हम, वो भी करना है। फिर थर्टी सिक्स नंबर पेज में चले जाइए, थर्टी सिक्स नंबर पेज में डिफिकल्टीज इन क्रिएटिंग फ्लो, ये जो है ना ये आपको करना है थर्टी सिक्स नंबर पेज में। फिर थर्टी सेवन नंबर पेज में चले जाओ मेरे भाई, एक बार हम आपको थर्टी सिक्स नंबर पेज में नीचे भी चेक कर लेते हैं कि कुछ छूटा तो नहीं, नहीं इसमें कुछ नहीं छूटा। तो थर्टी सेवन नंबर पेज में जो आपको ये डायग्राम दिख रहा है ये डायग्राम आपको करना है। और थर्टी सेवन के बाद आपको थर्टी नाइन नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर ऊपर में जो ये आपको दिख रहा है D M A I C, ये आपको करना है। ओके ओके, अब उसके बाद थर्टी नाइन के बाद आपको चले जाना है फोर्टी नंबर पेज में, उसमें आपको केस स्टडी करना है। फिर आपको फोर्टी टू नंबर पेज में चले जाना है, फोर्टी टू, फोर्टी टू नंबर पेज में आपको थोड़ा नीचे जाना है और आपको ये करना है डी एम डी ए वी, ये करना है इज यूज्ड। उसके बाद आपको फोर्टी थ्री नंबर पेज में जाना है, जहां पर आपको थोड़ा नीचे जाना है, लिमिटेशन ऑफ सिक्स सिग्मा आपको ये करना है, इस पर एमसीक्यू बनता है। फिर फोर्टी एट नंबर पेज में चले जाइए, ये आपको एमसीक्यू करना है, एमसीक्यू वन से लेकर के एमसीक्यू सिक्स तक। फिर आपको पेज नंबर फिफ्टी वन में चले जाना है, जहां पर आपको क्वेश्चन नंबर थ्री करना है, जो कि आपको नीचे से दिख रहा है, ये वाला क्वेश्चन नंबर थ्री करना है। फिर आपको पेज नंबर फिफ्टी टू में चले जाना है, जहां पर आपको क्वेश्चन नंबर फोर करना है, और फिर आपको ये वाला क्वेश्चन नंबर फाइव भी करना है, जो आपको नीचे से दिख रहा है। इसी के अलावा जो है ये वाला चैप्टर भी होता है खत्म। अब आपको जो है अगले चैप्टर का हाल बताते हैं।
कि आपको कौन सा क्वेश्चन करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, वो मैं आपको अगले चैप्टर का बता रहा हूँ। इसको एक बार सेव करके हटा देते हैं भाई, रुको, ये चैप्टर नंबर थ्री खत्म। चैप्टर नंबर फोर में जो है वो आपको आना है, इसमें आपको पेज नंबर फाइव में जाना है। पेज नंबर फाइव आपको करना है। पेज नंबर फाइव में मैंने लेफ्ट साइड में लिख रखा होगा आईएमपी, ये आपको करना है। ये जो मैंने आपको बताया ये आपको करना है। ये सब वही क्वेश्चन है जो पहले सीए इंस्टीट्यूट जो है वो जब कॉस्ट का एग्जाम होता था तो उसमें भी पूछता था, उस उस सब टाइप का क्वेश्चन है। एट नंबर, जब मतलब नवंबर ट्वेंटी थ्री तक जब ग्रुप टू में ये पेपर था एक सौ नंबर का, तब जो पूछता था उस सब टाइप का क्वेश्चन है। तो एट नंबर पेज में आपको इलस्ट्रेशन नंबर वन करना है। उसके बाद आप चले जाइए पेज नंबर इलेवन, पेज नंबर इलेवन में चले जाइए, जहां पर आपको pros and cons of target costing दिखेगा। ये भी आपको करना है भाइयों एवं बहनों, ये आपको करना है, प्लीज कर लेना भाई लोग, ठीक है। उसके बाद आप आ जाइए ट्वेल्व नंबर पेज में, ये आपको कॉन्स इसका करना है। फिर आप आ जाइए ट्वेल्व नंबर पेज में के बाद आप आ जाइए थर्टीन नंबर पेज में, ये आपको केस स्टडी करना है। उसके बाद आप चले जाइए ट्वेंटी फाइव नंबर पेज में, थर्टीन के बाद सीधा ट्वेंटी फाइव नंबर पेज में जाइए। ट्वेंटी फाइव नंबर पेज में जाने के बाद आप थोड़ा सा नीचे जाइएगा, आपको स्ट्रेटजीज दिख रहा है, ये आपको करना है। उसके बाद ट्वेंटी सिक्स नंबर पेज में जाइए, थोड़ा नीचे जाइए, आपको मिडिल में स्ट्रेटजीज टाइप का दिख रहा है, ये आपको करना है। Twenty nine twenty six number page में तो मैंने आपको बता ही दिया कि जो आपको करना था। ट्वेंटी नाइन नंबर पेज में चले जाइए, ये आपको कैरेक्टरिस्टिक्स करना है। उसके बाद आप चले जाइए थर्टी नंबर पेज में, जहां पर आपको नीचे से थोड़ा जाना है। थर्टी नंबर पेज में इलस्ट्रेशन नंबर जो थ्री है ये आपको करना है। फिर थर्टी नंबर पेज के बाद आप चले जाइए थर्टी वन नंबर पेज में, जहां पर आपको इलस्ट्रेशन नंबर फोर दिख रहा है, ये आपको करना है, इलस्ट्रेशन नंबर फोर। और, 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 और उसके बाद आप फिफ्टी टू नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको एमसीक्यू वन, अ, दिखेगा, वो आपको करना है फिफ्टी टू नंबर पेज में। ओके, फिफ्टी टू नंबर पेज, यहाँ पर आपको एमसीक्यू दिखेगा, ये आपको एमसीक्यू करना है। और उसके बाद आप चले जाइए फिफ्टी थ्री नंबर पेज में, आपको यहाँ पर केस लेट बेस्ड एमसीक्यू ये भी करना है। और उसके बाद आप चले जाइए सिक्सटी टू नंबर पेज में, जहां पर आपको क्वेश्चन सेवन करना है। Sixty two number page question number seven. Okay, please मेरे बात को ध्यान देना भाई लोग, कर लेना इसको। और फिर आप आ जाइए, ये वाला चैप्टर अब खत्म हो चुका है, आप आ जाइए नेक्स्ट वाला जो चैप्टर है उसमें क्या करना है आपको वो बता देते हैं फटाफट। चैप्टर नंबर फाइव में चलते हैं। और चैप्टर नंबर फाइव में आपको क्या करना है, तो आपको पेज नंबर टेन में आना है। पेज नंबर टेन में आने के बाद आप थोड़ा सा नीचे जाइए, आपको यहाँ पर दिख रहा है ecosystem strategy framework involves answering of eight descriptive questions, ये आपको करना है। फिर आपको ट्वेल्व नंबर पेज में चले जाना है। ट्वेल्व नंबर पेज में आपको कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ये hyper competitive market are listed, ये जो दिख रहा है ये आपको करना है ट्वेल्व नंबर पेज। फिर आपको ट्वेंटी नंबर पेज में चले जाना है। ट्वेंटी नंबर पेज में जाइए तो आपको यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, अ, अगली ऑर्गेनाइजेशन जो दिख रहा है ये आपको करना है। उसके बाद आपको ट्वेंटी सेवन नंबर पेज में चले जाना है। Twenty seven number page, twenty seven number page, essential of seamless supply chain management, supply chain जो है ये आपको करना है ट्वेंटी सेवन नंबर, ट्वेंटी सेवन नंबर। उसके बाद आपको थर्टी फाइव नंबर पेज में चले जाना है। Thirty five number page, thirty five number page, इस 35 नंबर पेज में आपको क्या करना है कि ये जो इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है ये आपको करना है। उसके बाद आप 35 नंबर के बाद 38 नंबर में चले जाइए, 38 नंबर में चले जाइए, जहां पर आपको characteristics of emerging national market relevant जो दिख रहा है ये आपको करना है। अ, 38 के बाद आप 40 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको स्ट्रेटेजीज टू कॉर्पोरेट वैल्यू जो दिख रहा है ये आपको करना है। 43 नंबर में चले जाइए, जहां पर आपको, अ, कंसिडरेशन वाइल सेलेक्टिंग ये जो दिख रहा है ये आपको करना है। और उसके बाद आप चले जाइए 46 नंबर पेज में, जहां पर आपको एमसीक्यू दिख रहा है, ये एमसीक्यू आपको करना है, एमसीक्यू 1 से एमसीक्यू 5 तक। तो ये वाला चैप्टर भी आपका खत्म हो चुका है। अब हम आपको बताते हैं जो अगला सब चैप्टर है उस सब में आपको क्या करना है, जल्दी से जल्दी आपको बताते हैं। चलिए आपको बताते हैं जो हमारा चैप्टर नंबर 6 है इसमें क्या इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर 6 के इंपॉर्टेंट के लिए रुको एक बार, ये थोड़ा कट गया, इसको साफ कर देते हैं। चैप्टर नंबर 6 के इंपॉर्टेंट के लिए आपको आना है पेज नंबर, अ, 4 में जाना है। पेज नंबर 4 में आपको ये जो दिख रहा है ना ये आपको करना है, जो आपको मार्क किया हुआ दिख रहा है। उसके बाद आपको 9 नंबर पेज में चले जाना है। 9 नंबर पेज में आपको इलस्ट्रेशन नंबर जो 2 दिख रहा है ये आपको करना है, इलस्ट्रेशन नंबर 2। उसके बाद आपको चले जाना है सीधा, आपको चले जाना है 17 नंबर पेज में। 17 नंबर पेज में आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको जो है वो करना है इलस्ट्रेशन नंबर 4, इलस्ट्रेशन नंबर 4 करना है आपको। उसके बाद आपको चले जाना है 24 नंबर पेज में। 24 नंबर पेज में आपको दिखेगा, थोड़ा नीचे चले जाना, इलस्ट्रेशन नंबर 6 दिखेगा, ये आपको करना है 24 नंबर पेज में। उसके बाद आप 35 नंबर पेज में सीधा चले जाओ, 35 नंबर पेज में जहां पर आपको करना है, रुको थोड़ा सा बैक जाते हैं, थोड़ा आगे चले गए। 35 नंबर पेज में आपको ये जो इंटरनल फैक्टर दिख रहा है ये आपको करना है, और यहाँ पे जो आपको एक्सटर्नल फैक्टर दिख रहा है ये भी आपको करना है। ओके, तो एक्सटर्नल फैक्टर भी आपको करना है। इसके अलावा आप 35 नंबर पेज के बाद सीधा चले जाओ 41 नंबर पेज में, जहां पर आपको प्राइस कस्टमाइजेशन बोल करके दिख रहा होगा, ये भी आपको करना है। <coughs> उसके बाद आप चले जाइए फोर्टी, उसी 41 नंबर पेज में ही नीचे चले जाइए, जो आपको करना है। उसके बाद 42 नंबर पेज में चले जाइए, थोड़ा सा नीचे जाना, आपको दिख जाएगा आईएमपी लिखा हुआ, ये जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, ये आपको करना है। उसके बाद आप चले जाइए 45 नंबर पेज में। 45 नंबर पेज में आपको जो है वो दिखेगा स्कीमिंग प्राइसिंग के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको करना है। ओके, 45 नंबर पेज के बाद आप 46 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको, आ, ये जो आपको दिख रहा है ये भी आपको करना है। उसके बाद आप आ जाइए 46 के बाद आप आ जाइए सीधा 60 नंबर पेज में चले जाइए। 60 नंबर पेज, जहां पर आपको 60 नंबर पेज में आप चले जाइए, जहां पर आपको जो है वो नॉन फाइनेंशियल कंडीशंस दिखेगा, ये आपको करना है। 60 नंबर पेज के बाद आप सीधा चले जाइए, सीधा आप चले जाइए 63 नंबर पेज में, यहाँ पर आपको जो दिख रहा है डिस्काउंटेड प्राइसिंग, ये आपको करना है। 63 में ये हो गया। 64 नंबर पेज में आप कर लीजिए product price mix, product price mix जो है ये आपको करना है। उसके बाद आपको सीधा 74 नंबर पेज में चले जाना है, जहां पर आपको एमसीक्यू करना है 1 से लेके 6 तक। उसके बाद सीधा 76 नंबर पेज में जाना है, जहां पर आपको करना है, आपको क्वेश्चन नंबर 1 करना है जो इसी पेज में नीचे से है, क्वेश्चन नंबर 1 करना है, और आपको अगले पेज से क्वेश्चन नंबर 3 करना है, question number 1 and question number 3।
और उसके बाद सीधा आपको 85 नंबर पेज में जाना है, जहां पर आपको क्वेश्चन नंबर 11 करना है। तो इतना ही आपको इस चैप्टर में करना था, इसके अलावा आपको इस चैप्टर में और कुछ नहीं करना है भाई। और इसको कर देते हैं हम क्लोज और चले जाते हैं चैप्टर नंबर जो अपना है 7 नंबर जो चैप्टर है उसमें आपको क्या करना है ये हम आपको बताते हैं। तो चलो चैप्टर नंबर 7 आपको कराते हैं। चैप्टर नंबर 7 में सबसे पहले जो है वो आपको पेज नंबर 5 में जाना पड़ेगा। पेज नंबर 5 में जाने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा फॉर्मूला दिखेगा। ये फॉर्मूला आपको एक बार अच्छे से रीड करके समझ लेना पड़ेगा कि कौन सा फॉर्मूला है, एग्जाम ओरिएंटेड है, ठीक है। आप एक बार इसको पढ़ के समझ लेना। उसके बाद आप चले जाइए चैप्टर नंबर जो 7 है, 8 नंबर पेज में चले जाइए। Eight number page, 8 नंबर पेज में आपको जो है इनडायरेक्ट कॉस्ट ऑफ डीपीपी जो दिख रहा है ये आपको करना है। 14 नंबर पेज में चले जाइए। 14 नंबर पेज में आपको दिखेगा, थोड़ा सा नीचे जाना, आपको इलस्ट्रेशन नंबर 3 दिख रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, ये कर लेना। और उसके बाद आप जो है 14 नंबर पेज के बाद आप चले जाओ 24 नंबर पेज में, सीधा 24 नंबर पेज में आपको करना है। 24 नंबर पेज में आपको इलस्ट्रेशन नंबर 4 करना है, इलस्ट्रेशन नंबर 4 करना है, इलस्ट्रेशन नंबर 4 करना है। और उसके बाद आप 27 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको benefit of activity based costing management दिख रहा है, ये आपको करना है। ऐसे तो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग आप सी इंटर में भी पढ़े होंगे, मगर यहाँ पे इसका थ्योरी आप एक बार अच्छे से देख लेना। फिर ट्वेंटी थर्टी फाइव नंबर पेज में चले जाओ, 35 नंबर पेज में चले जाओ। अब 35 नंबर पेज में आप थोड़ा सा नीचे जाना, आपको जो है ये क्वेश्चन इलस्ट्रेशन नंबर जो 6 दिख रहा है ये आपको करना है। उसके बाद 37 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको pros and cons of Pareto analysis, Pareto analysis ये करना है। 38 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको दिखेगा कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी बोल करके दिखेगा, ये आपको करना है। उसके बाद आप आ जाइए, ये तो हो चुका है। अब सीधा बढ़ते हैं और चले जाते हैं 41 नंबर पेज में, जहां पर आपको 41 नंबर पेज में आपको एमसीक्यू दिखेगा। एमसीक्यू 1 से लेकर के 4 तक आपको करना है, ये एमसीक्यू 1 से लेकर के 4 तक आपको करना है। 42 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको क्वेश्चन नंबर 1 दिखेगा, वो क्वेश्चन नंबर 1 आपको करना है। ओके, तो इसी के साथ जो है वो हमारा ये वाला जो चैप्टर है ये होता है खत्म, चैप्टर नंबर 7 भी खत्म। अब इसको एक बार करते हैं क्लोज और फिर चलते हैं चैप्टर नंबर 8 में। तो चैप्टर नंबर 8 में क्या करना है, चैप्टर नंबर 8 का भाई पेज नंबर 8 में जाना है। पेज नंबर 8 में जाने के बाद आपको प्राइमरी एक्टिविटीज दिख रहा होगा, ये आपको करना है। उसके बाद आप चले जाइए चैप्टर नंबर, फिर उसके बाद आप चले जाइए पेज नंबर 10 में। पेज नंबर 10 में जाने के बाद आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको मिडिल से जो है दिख रहा होगा एन एन ऑल्टरनेटिव बोल करके, ये आपको करना है। फिर आप 23 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको दिख रहा है effective use of the seven S framework, ये जो दिख रहा है ये आपको करना है। 28, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी अभी आप 23 में थे तो उसके बाद 27 नंबर पेज में चले जाइए। 27 नंबर पेज में आपको what is complex business structure दिख रहा है, ये आपको करना है। उसके बाद आप 28 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको नीचे से दिख रहा, दिख रहा है ये वाला थ्योरी, ये आपको करना है। थर्ट-, 31 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको मार्क किया हुआ दिखे, दिखेगा आईएमपी, ये करना है। उसके बाद 33 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको ये मिडिल में जो मार्क किया हुआ दिख रहा है, सभी के सब बस बोल्ड किए हुए या कीवर्ड को ही पढ़ के जाना है, ठीक है। सब रट्टा नहीं मारना है, इसमें एक्सप्लेन आपको नहीं करना है कि रट्टा मारोगे तो ज्यादा मार्क्स मिलेगा, बस उसके कीवर्ड को ध्यान में रखना कि ये, ये पॉइंट है इसमें। कीवर्ड ही लर्न करना पूरे थ्योरी में, जो SET-B में है उसमें पूरे थ्योरी में कीवर्ड लर्न करना, और लॉ में भी कीवर्ड ही लर्न करना, क्योंकि उसमें एक्सप्लेन तो आपको कुछ करना नहीं है। 41 नंबर पेज में चले जाइए, 41 नंबर पेज में चले जाइए, जहां पर आपको, अ, लॉ का वैसे इंपॉर्टेंट हम लोग का ऑलरेडी पहले से अपलोडेड है सेट ए का, जो कि आप यूट्यूब पे देख सकते हो। और ऐसे हम लोग CA Final इंटर फाउंडेशन सबका इंपॉर्टेंट प्रोवाइड करते हैं, जो गारंटीड रहता है, एग्जाम में मैच करेगा ही मिनिमम 60% का, और एक्चुअली में 80% से ज्यादा ही मैच करता है सेम या सिमिलर क्वेश्चन। उसके लिए कॉन्टैक्ट करना हो तो डिस्क्रिप्शन में गिवन Whatsapp नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या म, अगर आपको मेरे से कोई बात करना हो Whatsapp या कॉल पे, तो दोनों ही अवेलेबल रहेंगे आपको प्रॉपर गाइड करने के लिए, ओके। और Mentorship वगैरह के लिए हम लोग फ्री में गाइड करते हैं कि आपको कैसे अपने कैपेबिलिटी को समझते हुए आपको कैसे बेस्ट परफॉर्म करना है, सीए बनना है जल्दी से जल्दी, उसके लिए पूरा फ्री गाइडेंस है, ओके। तो आप कांटेक्ट कर सकते हो अगर आपको जरूरत है तो। 41 नंबर पेज में मैंने आपको बता दिया। फिर 42 नंबर पेज में चले जाओ। 42 नंबर पेज में आपको क्या करना है, 42 नंबर पेज में आपको एक्चुअली में कुछ नहीं करना है, एक बार चेक कर लेते हैं तो भी हम नहीं, 42 में आपको कुछ नहीं करना है। और फिर आप आ जाइए 43 नंबर पेज में। 43 नंबर पेज में आपको करना है एमसीक्यू 1 से लेकर के 11 तक। यहाँ थोड़ा एमसीक्यू ज्यादा है इस चैप्टर में, 1 से लेकर के 11 तक आपको करना है। और उसके बाद 49 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको दिखेगा लेट, रुको दिखाते हैं, आपको दिख रहा है ये लेट्स, केस लेट्स, ये आपको केस स्टडी करना है। इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर है ये गया हुआ है 52 नंबर पेज तक, ये 49 से 52 नंबर पेज तक ये आपको करना है। इसी के साथ ये वाला चैप्टर भी होता है खत्म। अब जो अगला चैप्टर है वो हम आपको कराते हैं। चलिए जो नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर नंबर 9 वो आपको करवाते हैं। तो चैप्टर नंबर 9 में आपको करने, इंपॉर्टेंट करने के लिए सबसे पहले 6 नंबर पेज में आपको आना है, जिसमें आपको लेफ्ट साइड में जो मार्क किया हुआ दिख रहा है वो आपको करना है। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको 7 नंबर पेज में चले जाना है। ऊपर से थोड़ा नीचे आना, आपको pros and cons of the use of performance measures दिखेगा, ये आपको करना है। फिर आपको 9 नंबर पेज में जाना है, जहां पर आपको इलस्ट्रेशन नंबर 1 दिखेगा, ये भी आपको करना है। फिर आप 10 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको इलस्ट्रेशन नंबर 2 दिखेगा। थोड़े ही थोड़े टाइम में हो जाएगा क्योंकि छोटा छोटा ही है। 15 नंबर पेज में चले जाओ, अ, 15 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको using ERP but the same point, ये दोनों दिख रहा है, ये आपको करना है। और 17 नंबर पॉइंट में चले, 17 नंबर पेज में चले जाओ, जहां पर आपको इलस्ट्रेशन नंबर 4 दिखेगा, इलस्ट्रेशन नंबर 4 ये आपको करना है। और उसके बाद आपको, अम, ये तो हो चुका, 17 हो चुका, 24 नंबर पेज में चले जाओ आप, 24 नंबर पेज, तो 24 नंबर पेज में आपको दिख रहा है why does balanced, uh, score card, uh, ये जो आपको दिख रहा है ये आपको करना है। फिर 36 नंबर पेज, में जो है वो आपको थर्टी सिक्स नंबर पेज में चले जाना है। थर्टी सिक्स नंबर पेज में आपको dimensional set of T B L जो दिख रहा है ये आपको करना है। फिर आप थर्टी एट नंबर पेज में चले जाओ, थर्टी एट नंबर पेज में जो आपको ये दिख रहा है ये आपको करना है। उसके अलावा आप चले जाइए फोर्टी नंबर पेज में चले जाइए, फोर्टी नंबर पेज जहां पर आपको फोर्टी नंबर पेज जहां पर आपको दिखेगा एमसीक्यू, ये एमसीक्यू भी आपको करना है और एमसीक्यू वन से लेके फाइव तक करना है। यही आपको इस चैप्टर में करना था और इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर है वो भी होता है खत्म। इसको करते हैं क्लोज और चलते हैं चैप्टर नंबर टेन में। चैप्टर नंबर टेन में आपको बस पेज नंबर थ्री में जो है वो आपको करना है और जो फिर पेज नंबर फाइव में है वो आपको करना है। उसके अलावा आपको पेज नंबर एट में जा करके, पेज नंबर एट में जा करके आपको केस लेट्स जो दिख रहा है ना ये आपको कर लेना है। ओके, इसके अलावा आपको और कुछ भी इस चैप्टर में नहीं करना है क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही छोटा है और आपको और कुछ नहीं करना है इस चैप्टर में। ओके, तो इस चैप्टर को करते हैं क्लोज और आप आ जाइए जो चैप्टर नंबर इलेवन है उसमें आपको दो नंबर पेज में करना है। टू नंबर पेज में, टू नंबर पेज में आपको करना है क्वेश्चन। उसके बाद आपको करना है एट नंबर पेज में चले जाइए, एट नंबर पेज में चले जाइए जहां पर आपको ये वाला कंप्लीट करना है। और उसके बाद आप नाइन नंबर पेज में चले जाइए जहां पर आपको एमसीक्यू करना है, एक, एक और दो एमसीक्यू, ठीक है, वन एंड टू एमसीक्यू। बस इसी के साथ ये वाला चैप्टर भी आपका होता है खत्म। अब आप आ जाइए सीधा मेरे साथ, सीधा आप मेरे साथ आ जाइए चैप-, जो चैप्टर नंबर ट्वेल्व है उसमें आ जाइए, इसके पेज नंबर वन में आ जाते हैं। और चैप्टर नंबर ट्वेल्व में आपको क्या करना है, आपको पेज नंबर थ्री में जाना है, जहां पर आपको, जहां पर आपको ऊपर से थोड़ा नीचे आते हैं, जो आपको करना है वो हम आपको दिखाते हैं। आपको यूटिलिटी ऑफ ट्रांसफर प्राइसिंग ये करना है। फिर आपको सिक्स नंबर पेज में चले जाना है, जो आपको ऊपर में दिख रहा है ये आपको करना है सिक्स नंबर पेज में। और फिर थोड़ा सा नीचे जाएंगे, सिक्स नंबर पेज के बाद आपको करना है ट्वेल्व नंबर पेज में। ट्वेल्व नंबर पेज में जो है, ट्वेल्व नंबर पेज में आपको करना है full cost based transfer price, ये जो आपको दिख रहा है ये आपको करना है। फिर आपको चले जाना है ट्वेल्व नंबर के बाद आपको चले जाना है सिक्सटीन नंबर पेज में। ट्वेल्व नंबर के बाद आपको चले जाना है सिक्सटीन नंबर पेज में, सिक्सटीन नंबर पेज में चले जाना है। और, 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 और सिक्सटीन नंबर के बाद मैंने बता दिया सिक्सटीन में, फिर आपको ट्वेंटी थ्री नंबर पेज में जो है उसमें क्या है वो करना है। देखो ये केस सिनेरियोज जो है ये आपको बताते हैं सिक्सटीन नंबर पेज में। फिर मैंने ट्वेंटी थ्री में भी आपको बता दिया। फिर थर्टी थ्री नंबर पेज में चले जाओ, थर्टी थ्री नंबर पेज, इसमें आपको थर्टी थ्री नंबर पेज में क्या है कि आपको जो ये केसलेट दिख रहा है ये आपको करना पड़ेगा। फिर थर्टी नाइन नंबर पेज में चले जाओ, थर्टी नाइन नंबर पेज, और यहाँ पर आपको जो ये क्वेश्चन नंबर वन है सिर्फ ये क्वेश्चन नंबर वन करना है। तो इसी के साथ ये वाला चैप्टर भी आपका होता है खत्म। और आपको चलिए हम बताते हैं कि आपको जो है वो अगला कौन सा क्वेश्चन करना है नेक्स्ट चैप्टर से, चैप्टर नंबर थर्टीन से। ये वाला चैप्टर प्रैक्टिकल चैप्टर है, इससे कभी-कभी एमसीक्यू में थ्योरी से भी पूछ देता है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ। आपको ऐसे चैप्टर पेज नंबर सेवन में जाना है। पेज नंबर सेवन में आपको जो मैंने मार्क करवाया है लेफ्ट साइड में आईएमपी, अच्छा एक मिनट रुको, एक सेकंड रुको। पेज नंबर सेवन, रुको, पेज नंबर एक्चुअली ये सेवन नहीं है, ये सिक्स है। सिक्स में आपको इलस्ट्रेशन नंबर वन करना है। पेज नंबर सिक्स में जो इलस्ट्रेशन नंबर है वो आपको वन करना है। उसके बाद आपको चले जाना है सीधा नाइन नंबर पेज में, जहां पर आपको इलस्ट्रेशन नंबर टू करना है। इसके अलावा आपको ट्वेंटी फोर नंबर पेज में सीधा जाना है, twenty four number page, okay. और ट्वेंटी फोर नंबर पेज में थोड़ा ऊपर से नीचे आते हैं और आपको दिखाते हैं क्या मार्क करके रखें। ये जो है ना, ये आपको करना है ट्वेंटी फोर नंबर पेज में। फिर आपको थर्टी नंबर पेज में चले जाना है, thirty number page, thirty number page में आपको जो है वो केस सिनेरियो जो दिख रहा है, ये केस सिनेरियो आपको कर लेना है। ये केस सिनेरियो भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको पूरे बुक में जगह जगह पे बहुत सारा फॉर्मूला दिखेगा। फॉर्मूला को एक बार रीड कर लेना है, क्योंकि वो बड़ा बड़ा फॉर्मूला से छोटा छोटा एमसीक्यू एक ही फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड करके पूछा जा रहा है, तो आपको फॉर्मूला एक बार रीड कर लेना। काफी सारा आप सी इंटर में पढ़े होगे, वो भी काम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो formula reading is also important. MCQ 51 number page में एमसीक्यू एक से लेकर के ग्यारह तक एमसीक्यू आपको करना था। इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर है वो भी होता है खत्म। और आपको जो अगला इंपॉर्टेंट बताना है उसके लिए आपको आना पड़ेगा भाई मेरे साथ अगले वाले चैप्टर में, और उस चैप्टर में आपको पेज नंबर फोर में जाना है। पेज नंबर फोर में आपको केस स्टडी वन दिख रहा है, सी एस वन मतलब केस स्टडी वन, ये करना है। फिर आपको आना है पेज नंबर इलेवन में, पेज नंबर इलेवन में ये भी आपको करना है। फिर आपको चौदह नंबर पेज में जाना है, वहां आपको सी एस थ्री दिखेगा, ये भी आपको करना है। और फिर ट्वेंटी थ्री नंबर पेज में जाना है, ये भी आपको करना है। ये एक्चुअली में पूरा केस स्टडी के ऊपर में बनाया गया है। इसी के साथ आपका जो SPOM set B का Important Question है वो खत्म होता है। अगर आप सेट बी आपका निकल जाएगा तो आप डिस्क्रिप्शन में मतलब कमेंट में ये जरूर बता देना कि कितना ज्यादा मैच किया, आपके लिए कितना हेल्पफुल हुआ, क्योंकि आ, किसी को ज्यादा मैच कर रहा है, किसी को कम कर रहा है, बिकॉज वो तीन सौ चार सौ क्वेश्चन है उसी में से पिक करके उनके स्क्रीन पे शो करता है। तो आपको जो है वो कितना मार्क्स मिला, आपको कितना एडवांटेज मिला, इससे आप कमेंट में जरूर बताना। और अगर Important Question CA final के एग्जाम में जब बैठोगे तो उससे जस्ट पहले आप Important Question मेरे से ले सकते हो, जो कि गारंटीड है आपके एग्जाम में मैचिंग का। डाउट सॉल्विंग फ्री में है, उसके लिए हम हमेशा अवेलेबल हैं। आपको कुछ भी अपने करियर से रिलेटेड या पढ़ाई से रिलेटेड या किसी भी सम से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो आप मेरे से पर्सनली Whatsapp पे या कॉल पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हो, ठीक है। चलो, और कोई इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप कमेंट के थ्रू या मेरे को कॉल करके या Whatsapp करके भी बोल सकते हो, जरूर हम आपको गाइड करेंगे। चलो, ऑल द बेस्ट आपके अच्छे फ्यूचर के लिए, अच्छे एग्जाम के लिए, अच्छे हेल्थ के लिए, अच्छे प्रिपरेशन के लिए मेरे तरफ से all the best. EliteCA के टीम की तरफ से भी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके भविष्य के लिए। चलो, ऑल द बेस्ट।